हेलो दोस्तों, हेलो। तो अभी शाम के बज रहे हैं साढ़े पाँच। तो आप सभी को गुड इवनिंग। तो जैसा कि अभी मैं सोकर उठी हूँ तो कपड़े दोपहर को ही धो के डाली थी तो सारे सूख गए थे, पर सोई हुई थी तो नहीं उठा पाई, तो अभी उठा रही हूँ। और यहाँ मैं थोड़े से बाहर आ गई हूँ बालकोनी में, तो यहाँ बगल में कुछ काम चल रही है, घर बन रही है, न्यू घर, तो आज उसकी ढलाई ढलाई हो रही है, तो मशीन उशीन लगी है, तो वो सारे आवाज़ें बहुत ही आ रही थी, तो मैं वही देखने के लिए आई। तो देख सकते हो अभी भी धूप थोड़ी थोड़ी है, तो अभी थोड़ा शाम का हवा चल रही है तो थोड़ा अच्छा लग रहा है। तो देख सकते हो मेरे बाल कितने बिखरे हैं, क्योंकि अभी तुरंत ही जस्ट ही सोकर उठी हूँ। तो चलिए कपड़े सारे उठा लेती हूँ मैं। तो यहाँ कपड़े उठाने के बाद फिर मैं आ गई हूँ किचन में। तो अभी मैं बनाने जा रही हूँ कुछ नाश्ता शाम के लिए। तो जैसे बना के कुछ रख दो तो फिर शाम को नाश्ते में हो जाती है। तो मैं यहाँ Besan ki sev बनाने जा रही हूँ। तो Besan ki sev बनाने के लिए मैं यहाँ एक कटोरी तेल ली तेल ली हूँ, रिफाइंड तेल। और इसी से मैं एक कटोरी जितना मैंने तेल लिया है उतना ही पानी लूँगी और फिर दोनों को अच्छी तरह मिक्स करूँगी। और एकदम अच्छी तरह मिक्स करना है कि जब तक फेन ना आ जाए। तो देख सकते हो मिक्स हो चुकी है और एकदम झाग भी निकल रही है। तो इस तरह ही हमें पहले मिक्स करना है पानी और तेल को। और फिर इसमें मैं थोड़ा थोड़ा बेसन डालकर उसे बनाते जाऊंगी घोल। तो मुझे जितनी टाइट रखनी है, जितना रखना है उस हिसाब से मैं रखूँगी। तो मैं इसमें थोड़ा नमक डाल देती हूँ, थोड़ी सी हल्दी। तो यहाँ देख सकते हो बेसन की डो बन के रेडी हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं ना ज़्यादा सॉफ्ट है ना ज़्यादा कड़क है, तो एकदम मीडियम सानना है कि जिससे मशीन से सेव। तो अभी हम मैं सेव बनाने वाली मशीन निकाली हूँ। तो ये हमारे गन वाली मशीन है, तो ये हमने अमेज़न से परचेज़ किया था। तो ये मैं एक दो बार बना चुकी हूँ। तो जैसे कि ये सब हमेशा नहीं बनाओ तो रखी रहती है, कभी-कभी बनाना होता है तो इसे मैं अच्छी तरह धो लूँगी। तो यहाँ देख सकते हो कितनी इसमें सचाई साँचा दी है बनाने के लिए अलग-अलग डिज़ाइन की। तो इसमें पापड़ी, मोटी वाली गा-, गाठिया, पतला सेव, फिर जो सेव वो वाली जो टमाटर की सब्जियाँ में बना डाल के बनाई जाती है, तो वो सब थी। तो बहुत, तो ये इससे बहुत अच्छी निकल भी जाती है। तो थोड़ी सी बहुत दिन हो जाने के बाद थोड़ा सा दिक्कत होती है कि कैसे लगाना, क्या करना है। तो चलिए बनाती हूँ और पहले मैं धो लेती हूँ अच्छी तरह ये गन को।
तो यहाँ मैं गन वाली मशीन को धो ले रही हूँ, क्योंकि गंदी तो नहीं थी, मैं डब्बे में पैक करके रखी, रखती हूँ। तो फिर भी इस तरह बनाओ तो अच्छा नहीं लगता, एक बार धो लेना ही अच्छा रहता है, क्योंकि बहुत ये सब रोज़ नहीं बनाना था, बहुत दिन के बाद में निकाल रही हूँ। तो फिर इसे धोने के बाद मैं अच्छे कपड़े से सुखा लेती हूँ, नहीं तो फिर पानी रहेगी तो फिर गीली हो जाएगी पूरी बेसन। तो यहाँ अच्छी तरह पोंछने के बाद फिर जो मशीन की सिलेंडर है उसमें थोड़ी तेल लगा दूँगी तो इसे चिकनाहट से अच्छी तरह से वो निकलेगी। और फिर लंबे जैसा सिलेंडर जैसा डो बना के और मशीन में भर दूँगी बेसन को। तो यहाँ देख सकते हो कि मुझसे लग नहीं रही थी क्योंकि बहुत दिन हो जाने के बाद मैं भूल जाती हूँ। तो यहाँ पूर्वी मुझे बता रही हैं तो देखिए पूर्वी लगा दी और फिर पूर्वी से कितनी अच्छी बन रही है। तो ये सब बनाने के लिए दो जन ही चाहिए। तो फाइनली यहाँ देख सकते हो मेरे से भी बनने लगी। तो जैसा कि कुछ चीज़ पहली बार बनाओ तो एक बार तो ख़राब होती है, फिर वो ठीक से बनने लगती है। तो यहाँ कुछ पूर्वी ने बताए, बताई, देख सकते इतनी सेव बन चुकी है और कितनी अच्छी बन रही है और एकदम अच्छी तरह से गन से सेव बनती है। और तो यहाँ पूर्वी ने कुछ <laughs> बनाया और कुछ मैं बना रही हूँ अब लास्ट में। तो जैसा कि बहुत दिन हो जाने के बाद थोड़ा सेट करने में मशीन की दिक्कत होती है और फिर एक बार सेट हो जाने से फिर अच्छी तरह बनती जाती है। और ये गन वाली मशीन में कोई दिक्कत नहीं होती, अच्छी तरह एकदम सर्कल जैसा घुम, घुमाते जाओ और देख सकते हो कितनी अच्छी बनी है और इससे में टुकड़ा टुकड़ी भी नहीं होती है। तो यहाँ फिर मैं सेव बन चुकी थी हमारी। तो यहाँ शाम की दियाबत्ती हो रही है, हमारी संध्या शाम की हो रही है। तो जैसा कि आज षष्ठी है तो षष्ठी की ढेर सारी शुभकामनाएँ, हैप्पी षष्ठी हो, हैप्पी नवरात्रि। तो आइए हमारे माता जी हमारा दरबार का दर्शन कर लीजिए। तो देख सकते हो माता जी कितनी सुंदर लगती है, लग रही हैं। तो आप भी दर्शन कर लो।
फ्रेंड देख सकते हो दो थालियों में मैं सेव लेके खड़ी हूँ। तो मैं आधा किलो बेसन की सेव बनाई, तो देख सकते हो एक किलो जैसी सेव बनी है। और यहाँ दियाबत्ती करने के लिए तो अब इसे मैं डिब्बे में भर के रख दूँगी, तो कम से कम एक हफ्ता तो चली जाएगी। तो।
तो यहाँ शाम के सारे काम हो चुके हैं, दिया बत्ती भी हो चुकी है, नाश्ता भी बन चुकी है। तो अब मैं इवनिंग वॉक के लिए जा रही हूँ नीचे।